तो हेलो और वेलकम दोस्तों मेरे नाम संतोष और आप देख रहे हैं बर्निंग रिम्स के एक और फ्रेश वीडियो तो आज आपके लेकर आये हैं टाटा टियागो का XT Limited Edition वेरेंट है तो आज सारे बात करने वाले हैं सकार के बारे में कि इसमें आपको कैसी फीचर क्या स्प अब्डेट्स को कभी मिसना कर पाएं कि आपको इसमें की देखने के लिए मिलेगी वह एक इसमें स्मार्ट की आती है दूसरी आपको नॉर्मल की मिलेगी इसमें कुछ ऐसी देखने के लिए की मिलने वाली है इसमें लॉक और लाइट्स और अनलॉक के बटन्स आपको इसमें दियो है फ्लिप की आती है फ्रेंड स आपको कोई भी fog lamp बगेरा नहीं मिलेगी आपको accessories में चाहें तो लगवा सकते हैं उपर से आपके wind shield कुछ ऐसी दिखेगी और यह आपके electrically adjustable ORVM से हैं, foldable नहीं आते हैं और यहाँ पर आपको 14 इंचिस के sporty black piano finish में alloy wheels देखने के लिए मिलते हैं और यहां से आपको कुछ ऐसा view देखने के लिए मिलेगा और अब इसका bonnet open करके देख लिएते हैं कि इसमें आपको किस तरीके का engine आपको देखने के लिए मिल जाता है तो आपको कुछ ऐसा engine देखने के लिए मिलेगा और specs की बात करें तो इसमें आपको रेवेटरोन 1.2 लीटर का बीएच सेक्स 3 सिलेंडर engine मिलता है पेटरोल इंजिन है यह जिसमें आपको 113 एनम की टॉर्क मिलता है और 86 पीस की पावर मिलेगी उपर आपको यहां पे insulation दी हुए ताकि आपकी जो engine की vibration या फिन noise वगरा यहां से आप अपना पानी बर सकते हैं और अगर बात करें average की टो 22, 23 के MPL तक की average यतनी तो close कर दिया है इसको और अब बात कर लेते हैं कार के safety features के बारे में कि इसमें आपको किस थरीकी की safety feature available हो जाते हैं इस वाले particular variant में इसमें आपको ABS with EBD corner stability control rear park assist sensor speed depend auto door locks seat belt with pre-tensioners and load limiters driver and co-passenger seat belt reminder over speed alert system two airbags और इसमें आपको immobilizer जैसे safety features मिलते हैं जैसे सारे safety features आपको देखने के बाले हैं side से ऐसा profile आपको देखने के बालेगा Tata Tiago XT limited edition का जो कि आप अभी white color देख रहे हैं इसमें roof ऐसी आपको देखने के लिए मिलेगी side से काफी अच्छा look आता है white and black theme का जो कि allowables के साथ use करी गई है पीछे से आपको कुछ इस तरीके का look देखने के लिए मिलेगा तीछे यहाँ पे आपको halogen tail lamp का setup देखने के लिए मिलने वाला है यहाँ पे indicators वगर आपको मिल जाते हैं यहाँ पे आपको high bounce stop lamp मिलता है कोई barrier wipers या फिर washers नहीं मिलेगा कुछ ऐसा आपका back profile देखने के लिए मिलने वाला है तीछे आपको rear parking sensors मिल जाते हैं कुछ यहाँ पे लीचे से आपको कुछ ऐसा look देखने के लिए मिलेगा Tata और Tiago की आपको matching मिल जाती है और अगर आपको boot open करना है तो की से open करना पड़ेगा चली boot open कर लेते हैं और boot open होने के बाद कुछ इस तरीके से और इतनी height पर आपको tailgate open होने वाला है और बात करें अगर तो इसमें आपको जो boot space मिलता है वो 242 liters का है उपर आपको यहां पर रिरपाशल tray मिल जाती है जिसे आप अपने requirement के हिसाब से हटा भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं और आपको कुछ इतना space देखने के मिलता है tool kit उपर रखी हुई है इसे आप उठाएंगे तो नीच आपके यहां पर spare wheel मिल जाता है कुछ इस तरीके से आपका look मिलने वाला है पीछे से कुछ इतनी height पर आपका tailgate उपन होने वाला तो चलिए close कर लेते हैं अब इसके tailgate को और key को वापस से निकाल लेते हैं और आप इसके left side में आते हैं तो यहां पर आपको fuel tank मिल जाता है जो की है 35 liters का जो की अंदर से खुलेगा बाहर से आप इसके नहीं खुल सकते हैं total length है car की 3765 mm और total ground clearance आपको मिलने वाली 170 mm की और पीछे से कुछ ऐसा look है और चलिए अब इसका second door खोल के देख लेते हैं इसमें आपको कैसा door आपको देखने के लिए मिलता है पहले unlock कर लेते हैं car को car unlock हो चुकिए तो खोलते हैं इसका door और कुछ इस तरीके से dual tone में आपका door देखने के लिए मिलने वाला है जो की यहाँ पर आपको कुछ तरीके से देखने के लिए मिलेगा यहाँ पर tutors मिल जाते हैं door handles black color में दिये हुए यहाँ पर power window controls है speakers आपको नीचे मिल जाते हैं bottle holders मिल जाते हैं कुछ ऐसे look आपको देखने के लिए मिलने वाला है यह आपको seats देखने के लिए मिलेंगे adjustable headrest नहीं आएगा कुछ ऐसा आपको interior का look देखने के लिए मिलेगा second row में यहाँ पर fabric आप उस्ट्री आती है seat में trier और design है seats के और चलिए बैठे थे car में और close करते हैं door को और कुछ इतना leg room आपको मिल जाता है जो की ठीक ठाक leg room मिलता है आपको कुछ ऐसा side से आपको side door का look देखने के लिए मिलेगा उपर grab handle मिलता है यहाँ पर आपको seat belts मिल जाएंगी space आप देख चुके हैं तो चलिए अब चलते हैं car के बाहर और चलते हैं इसके driver side door की तरफ वहाँ आपको कैसे feature मिलते हैं वो आपको बताते हैं कार की जो space है driver side की तरफ थोड़ा कम है तो पूरा door मैं आपको खोल के नहीं दिखा पाऊँगा लेकिन फिर भी आपको door दिखा सकता हूँ कि आपको door में कैसे feature और कैसा door मिलता है कुछ इस तरीके सापको door देखने के लिए मिलने वाला है जिसमें dual tone की finish हुई है यहाँ पर और यहाँ पर आपको power window controls देखने के लिए मिलेंगे lock unlock की यहाँ पर knobs मिल जाएंगे electrically adjust कर पाएंगे यहाँ पर आपको इसका functional knob मिल जाता है कुछ ऐसा आपका interior का look देखने के लिए मिलेगा जो की dual tone में continue होता है पुरी car में कुछ इस तरीके साथ आपके series देखने के लिए मिलेगे front seat में आपको adjustable headrest मिल जाते है जो की काप इच्छी बात है और यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ रेक्लाइन करने का feature मिलता है height adjustment का feature नहीं मिलेगा यहाँ से bonot open कर सकते हैं और यह है इसके AC vent जो की black piano finish और chrome treatment के साथ आते हैं कुछ इस तरीके साब को देखने के लिए मिलने वाले जाँ बैठते हैं कार के अंदर close कर लेते हैं अब डोर को और कुछ इस तरीके से आपका steering wheel देखने के लिए मिलने वाला है decat steering wheel आता है और यह steering lock हो चुगा इस वक्त पर तो आपको यहाँ पर dashboard दिखा देते हैं इस तरीके से dashboard आपको देखने के लिए मिलने वाला है driver side से कुछ ऐसा view आपको देखने के लिए मिलेगा और तो चलिए अब unlock कर लेते हैं steering wheel को यहाँ आपको कोई भी illumination वागरा नहीं मिलती है around the keyhole और कुछ इस तरीके से आपका instrument cluster देखने के लिए मिलेगा जो कि fully digital instrument cluster आपको देखने के लिए मिलने वाला है कोई भी इसमें analog का function या फिर option आपको नहीं मिलेगा digitally आपको सारा instrument cluster देखने के लिए मिलने वाला है इसके MID के जो controls हैं वो आपको instrument cluster के पास ये दो knobs देखने के लिए मिलेगे जिनसे आप उन्हें use कर पाएंगे और अगर बात करें इसके MID functions के बारे में तो इसमें आपको trip, average, fuel efficiency, distance to empty, tachometer, door open and key in reminder जैसे features आपको मिल जाते हैं 6.35 cm का display आपको मिलता है digital clock वगएर आपको इसमें gear shift display भी बताएगा यहाँ पर आपको volume के और commute के buttons मिल जाते है play on or finish है, decat steering wheel है steering wheel पे कुछ ऐसा आपका side से देखने के लिए मिलने वाला है driver side view आपको दुबारा दिखा देते हैं गए और यह है इसका connect next touchscreen infotainment system जो कि आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिलने वाला है इसमें आपको क्या क्या function मिलते हैं वो बता देता हूँ यह आपको harmon का system मिलता है, four speaker, four twitters मिल जाते है FM, USB और यहाँ पर आपको micro SD card का भी support मिल जाता है यहाँ पर buttons आपके दिए में touch screen है इसमें आपको FM USB, Bluetooth control मिल जाता है phone book access मिल जाएगा, audio streaming है connect next की application support करता है तो ऐसे कुछ सारे आपके features देखने के लिए मिलने वाले है touch response भी आपको काफी अच्छा मिलेगा यहाँ पर आपको manual AC देखने के लिए मिलता है chrome knobs के साथ यहाँ पर आपको 12V का power socket देखने के लिए मिलने गा USB aux के port मिल जाएगे नीचे थोड़ी बहुत space आपको मिल जाते है जिसमें आपको फोन या फिर wallet या फिर कोई भी चीज रख सकते है यह इसका 5-speed का manual transmission इसमें EMT का transmission भी आता है और यह इसका handbrake दो bottle या फिर glass holder आपको मिल जाते है दो compartment आपके मिलते है glove box के अंदर यहाँ कुछ ऐसा look है यह है इसका manual IRVM यहाँ पर आपको variety में कोई भी mirror देखने के लिए नहीं मिलेगा driver side variety में भी आपको कोई mirror नहीं मिलता है ticket holder आता है यहाँ पर आपको mic दिया हुआ है voice command के लिए या फिर phone पर बात करने के लिए कुछ इस तरीके से एक overall car का अंदर से look आपको देखने के लिए बाला है functions में आपको सारे समझा चुका हूँ तो चलते हैं car के बाहर और video कर लेते हैं यहीं परेंड तो कैसे लेगे आपको Tata Tiago का XT Limited Edition Variant वाइट कलर आप आप अभी देख रहे थे वीडियो आपको अगर अच्छे लगी तो comment section में जरूर बता हैं और अगर कोई गलती लगी तो वो भी बता हैं तो बहुत जल्द आपसे मिलेंगे अपनी next video में तब तक के लिए thank you so much watching मेरे नाम संतोष आप देख रहे थे burning rooms take care bye bye